कैसे हो आप सब आई होप सब अच्छे होंगे तो गाइज आज मैं लेकर आई हूँ वीडियो उन पेरेंट्स के लिए जो अभी नूली पेरेंट बने हैं और यह उनके लिए वीडियो बहुत जादा हेल्फुल होने वाला है तो फ्रेंट्स इसमें मैं अन्बॉक्सिंग करने लगी हूँ गोप फूगो म्यूजिकल कॉट मोबाइल की यह हैंगिंग टॉय है बेबी के लिए छोटे बेबी के लिए बेसिकली आप इसको कॉट्स में क्रेडल में या फिर क्रेब में यूज कर सकते हो या फिर अगर आपके पास यह चीज़े नहीं है तो आपका बेबी यह चैए़ आपके साथ डबल बेड पे पर होता है तो आप डबल की उपर घूज कर सकते हो मैंने इसको डबल बैट पर लगाया है तो देखिये किस तरह से हैई है अच्छ से क्या इसके functions है और किस तरह से यह और इसमें से यह box मैंने अंदर से निकाल लिया है तो आप देख सकते हैं इसके packing कितने अच्छे से की हुई है तो यह अलग से एक box अंदर से निकल कर आया है जिसमें इतना प्यारा सा handle दिया हुआ है easily इसको हम पकड़ चकते हैं multi functional music bed bell good way का है यह और इसके उपर सारी instructions दिये हुए है किस तरह से इस hanging toy को assemble करना है और इसके modes क्या क्या है वो सब कुछ इस box पर ही mention किये हुए है और इसमें से एक page भी निकलता है उसमें सारी instruction दी हुई है यह मैंने amazon से मंगवाय था तो चलिए मैं इसको भी open कर लेती हूँ और देख लेते हैं इसके अंदर किस तरह से packing कर रखी है hanging toy की तो चलिए इसको open कर लेती हूँ मैं तो आप देख सकते हैं इसकी packing कितने अच्छे से की हुई है कहीं से भी इसमें toys को damage होने का कोई डर नहीं है इसमें 2-3 box में packing कर रखी थी और ये एक और अलग से box अंदर से निकल कर आया सामने और आप देख सकते हैं इसमें ये जो toys हैं सब अलग-लग इस तरह से दियो हैं अलग-लग पॉल्थिन में pack हैं ये इसमें ये चार removable toys दे रखे हैं अलग-लग से जिसको हम अभी इसके उपर हैंग करेंगे elephant, rabbit, teddy bear और एक giraffe चोटा सा ये चार जो हैं ये चारो तरफ हैंग होंगे और center में ये mirror वाला sunflower लगेगा इसमें adjustable toy है ये इसके hand, leg, neck आप किसी भी तरह से इसको move कर सकते हो इसी box के अंदर इसको बहुत अच्छे से secure करके tie किया हुआ था तो आप देख सकते हैं मैं अभी आपको box उठाके दिखा देती हूं ये देखिए इसमें चोटी-चोटी silver wires के साथ इसको अच्छे से tie कर रखा था ताकि ये इदर उदर ही ले जुलेना और इसका खराब होने का कोई डर नी था और वैसे भी इसकी quality बहुत जादा अच्छी है high quality product है ये आप देख सकते हैं किस तरह से इसको wire के साथ इस तरह प्रोटेक्ट किया हुआ है अच्छे से secure किया हुआ था ताकि ये खराब ना हो और center में ये छोटा सा box जो दे रखा है इसमें music box है जिसमें music का सारा control है आप इसको music controller भी बोल सकते हो और इस box के अंदर भी इसको अच्छे से polythine में pack किया हुआ है आप देख सकते हैं इस तर तरह के musical modes दे रखे हैं playing mode, sleep mode and natural mode और इसमें ये buttons दी हुए है और ये volume adjustment का button है आप volume कम जादा कर सकते हो इस button से और आप music change कर सकते हो तीन तरह के इसमें music है तीन चार तरह के आप उसको change कर सकते हो ये आगे वाले buttons से तो मैंने इसको amazon से order किया था और इसका price था 1600 के around इसका price था और price के according अगर इसकी बात करें तो इसकी quality बहुत अच्छी है अगर किसी को लग रहा हो कि price इसका जादा है और quality पता नहीं कैसी होगी बट मैं इसको highly recommend करूंगी कि आप लोगों को ये लेना चाहिए बहुत ही अच्छी इसकी quality है according to price तो assemble करने के बाद जब हम इसे hang करेंगे तो ये कुछ इस तरह से दिखेगा और ये देखने में भी बहुत प्यारा लग रहा है as a decor piece भी आप इसको लगा सकते हैं मुझे तो बहुत ही अच्छा लगा और जैसे कि अभी मेरा baby one year का हो गया है तो अभी ये इससे खेलता नहीं है सिर्फ इसके ये जो hanging toys है ये चोटे toys removable है adjustable है इनके hands, neck, face ये सब कुछ move हो जाता है तो अगर आपका baby बड़ा हो जाता है तब भी वो इससे खेल सकता है आप इसको remove करके अपने baby को दे सकते हो जैसा मैं करती हूँ अपने baby को दे देती हूँ ये अलग से निकाल कर तो वो उससे अच्छे से खेल लेता है तो ये था go appoo go musical court mobile with battery operated rotation आप इसको timer के साथ भी किसी भी musical mode में set करके इसको on कर सकते हो अपने baby के लिए तो अगर आप अपने baby के लिए इसको मंगवाना चाहते हो और अगर आप कुछ भी और मुझसे detail में इसके बारे में कुछ जानना चाहत हो तो आप मुझे instagram पर message कर देना तो मैं इसका आपको जरूर reply करूंगी और अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज लाइक शेयर और कॉमेंट जरूर करना प्लीज अगर आप कोई new मेरे चानल पर विजिट कर रहा है तो subscribe करके जाना मेरे चैनल को thank you so much for watching bye bye take care